ऑर्गेनिक। कैसे हो सारे के सारे दोस्तों, आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आज के इस वीडियो में मैं आपको सेवन डेज़ की फ्री ट्रीटमेंट बताऊंगा कि आपको क्या करना है अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा काला पड़ चुका है और अगर आपका चेहरा समय के साथ साथ बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है तो आपको क्या करना है। सात दिन, सिर्फ सात दिन आपको ये चीज़ करनी है। कई लोग आपसे ये कहते हैं कि इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे परिवार का हिस्सा बन जाइए, और फिर कभी भी आपको जवाब देना ज़रूरी नहीं समझते। वीडियो में अगर एक छोटी सी भी बात ऐसी हो जाती है जो आपको समझ नहीं आई तो कमेंट करना। हो सकता है कि मैं लेट जवाब दूं, लेकिन ये डंके के चोट पे कहता हूँ कि जवाब मैं ज़रूर दूंगा। ये वीडियो मैं उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिन्हें लगता है कि आने वाले समय में उनका चेहरा ख़राब ना हो, तो आप इस वीडियो को पूरा देखना। और दूसरे सबसे ज़रूरी लोग जिन्हें ये पता है कि उनका चेहरा पहले बहुत अच्छा था, पहले बहुत ठीक था, लेकिन न जाने क्यों अब वो काले पड़ने लगे हैं, उनकी स्किन बहुत ज़्यादा डल होने लगी है, तो इसीलिए ये सेवन डेज़ फ्री ट्रीटमेंट है, यानी कि फ्री में आप इस वीडियो में ये जान पाओगे कि कैसे आप अपने उस चेहरे को रिपेयर कर सकते हो, उस चेहरे को ठीक कर सकते हो, कैसे फिर से खोया गोरापन वापस आप पा सकते हो। पहले मैं आपको कारण भी बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है। तो आइए सबसे पहले जानते हैं कि यार आखिर ये चेहरा काला क्यों पड़ता है। आपने अक्सर देखा होगा कि कई लोग आपसे ये भी कहते होंगे कि अरे यार तेरा चेहरा पहले तो बड़ा अच्छा था, अब क्या हो गया। देखो, महिलाओं में अक्सर प्रेगनेंसी की वजह से ये प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है, और जो हमारे मेन होते हैं उनमें बाहर घूमने की वजह से डलनेस आ जाता है, टैन आ जाता है, या फिर उनका डाइट भी ख़राब हो तो ऐसी प्रॉब्लम देखने के लिए उन्हें मिलती है। अब आप में से कई लोग पूछेंगे कि यार इसका कारण क्या है। देखो, बड़ी सिंपल सी बात है, इसका कारण होते हैं हार्मोन्स। जब हमारे हार्मोन्स ऊपर नीचे हो जाते हैं तो उसका बिल्कुल सही से अपने चेहरे के ऊपर हमें वो देखने के लिए मिलता है। तो अभी ये बात है कि यार सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है हमारे चेहरे के लिए। तो देखो, मैंने यहाँ पर लिखा है कि हमारे चेहरे के लिए सबसे ज़रूरी बात है विटामिन्स, और उससे भी ज़रूरी बात है मिनरल्स। जब महिला प्रेगनेंसी के बाद में उनका डलनेस क्यों हो जाता है, क्योंकि उनके जो विटामिन्स और मिनरल्स हैं वो फ्लक्चुएट होने लग जाते हैं। और जो हमारे लड़के होते हैं उनमें अक्सर क्या होता है, गलत डाइट और गलत एटमॉस्फेयर के कांटेक्ट में आने के वजह से अक्सर उनके अंदर के जो प्रोटीन्स होते हैं, जो विटामिन्स होते हैं, जो मिनरल्स होते हैं, वो एकदम से ऊपर नीचे होने की वजह से उनकी स्किन समय के साथ साथ बहुत ज़्यादा डल पड़ जाती है, ख़राब होने लगती है। और ऐसे में वो सहारा लेते हैं केमिकल्स का, स्टेरॉइड्स का। स्टेरॉइड्स वो चीज़ होती है जिसे जब आप शुरुआत में लगाते हो तब तो बड़ा मज़ा आता है, लेकिन जब आप उन्हें छोड़ देते हो तो वो आपके चेहरे को हमेशा के लिए ख़राब कर देते हैं। और इसी चीज़ से मैं चाहता हूँ कि आप जागरूक बनो, मैं चाहता हूँ आप सतर्क बनो, इन सारी चीज़ों से आप दूर रहो। ये नेचुरल ट्रीटमेंट आप एक बार यूज़ करके देखो। और इसीलिए सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या ये जो चेहरा काला पड़ चुका है उसे फिर से गोरा किया जा सकता है? क्या हम फिर से ठीक हो सकते हैं? क्या हम हमारे नॉर्मल स्किन टोन को पा सकते हैं? तो देखो, काला खराब चेहरे को ठीक करने का बहुत ही आसानी आसान तरीका एक में है कि एक होता है सोनेरी समय यानी कि गोल्डन आवर। अब आप में से कई लोगों को ये नहीं पता होगा क्योंकि कई लोग आपको ये बताते नहीं हैं। देखो, गोल्डन आवर यानी कि सोनेरी समय का मतलब होता है कि वो समय जब जो धूप होती है उसकी जो किरणें होती है उसके तरफ से एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स हमें मिल सकते हैं। वो समय कौन सा होता है? देखो, मैंने यहाँ पे लिखा है सात से साढ़े सात बजे का समय। अगर आप इस धूप में जाकर खड़े रहते हो और अगर आपके चेहरे के ऊपर डलनेस है, चेहरे के ऊपर एक्ने पिंपल्स है, चेहरा बहुत ज़्यादा ख़राब है, ओपन पोर्स है, चेहरा डल है, तो मेरा यकीन मानो ये जो धूप है ये आपको एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स देंगी। वो एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल देंगी जो आपको बड़े से बड़ी क्रीम, बड़े से बड़ा फेयरनेस सोप, बड़े से बड़ा ट्रीटमेंट कभी भी नहीं दे सकता। ये प्राकृतिक चीज़ें और हमेशा याद रखो कि क्या हमारी माँ हमारा बुरा चाह सकती है? बिल्कुल भी नहीं चाह सकती। ये जो हमारी प्रकृति माँ होती है इसके अंदर कुछ ऐसे विटामिन्स और ऐसे मिनरल्स हैं जिनका फ़ायदा हमें भरपूर होता है। तो आपको क्या करना है, कल से अगर आपको पता है कि आपकी स्किन डल पड़ चुकी है तो कल सुबह उठते ही सात से साढ़े सात का जो समय होता है उसमें जो धूप होती है उसमें आपको दस मिनट याद रखना है। साढ़े सात बजे के बाद अगर आप खड़े रहोगे तो आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला। इसलिए सात से साढ़े सात के बीच में जो समय होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ दस मिनट, कोई भी दस मिनट आपको जाकर धूप में खड़ा रहना है। इससे क्या होगा कि आपके चेहरे की खोई चमक वापस रिस्टोर होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जैसे लिखा है कि एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल आपके चेहरे को डायरेक्ट मिलेंगे, यानी कि ना ही किसी क्रीम की ज़रूरत है ना ही किसी और चीज़ की। अब दूसरी बात, खराब चेहरे को ठीक कैसे करें? कई लोग ऐसे होते हैं जिनके चेहरे के ऊपर केमिकल्स के साइड इफ़ेक्ट हो गए हैं, कई लोगों के ऊपर प्रेगनेंसी की वजह से उनका चेहरा डल पड़ चुका है। तो मेडिकल से एक क्रीम आती है एलोग्रेस नाम की, जिसकी कीमत होती है एटी सेवन रुपीज़। आपको रोज़ रात को सोने से पहले इस क्रीम का इस्तेमाल अपने चेहरे के ऊपर करना है। अब आप में से कई लोग सोचेंगे कि यार भाई क्या ये क्रीम आपकी है, क्या आपको पैसे मिले हैं? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। देखो दोस्तों, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको जागरूक और सतर्क बनाना चाहता हूँ। देखो, ये जो क्रीम भी मैंने बताई है बहुत ही सस्ती है, ये कोई मेरी क्रीम नहीं है, ये क्रीम आपके चेहरे को ठीक कर देगी। और हमेशा याद रखो, अगर आप मेरे चैनल पर वीडियोस देख के अच्छी स्किन वाइटनिंग क्रीम भी यूज़ करना चाहते हो, लेकिन अगर आपका चेहरा ठीक नहीं है, आपके चेहरे के अंदर विटामिन्स नहीं है, आपके चेहरे के अंदर मिनरल्स नहीं है, तो उन स्किन वाइटनिंग क्रीम्स का कोई फ़ायदा नहीं। जिन लोगों ने मुझसे इंस्टाग्राम पर फ्री कंसल्टेंसी ली है उनसे भी मैं अक्सर यही कहता हूँ कि आप कुछ दिन इस क्रीम का इस्तेमाल अपने चेहरे पर करो। इससे क्या होगा कि आपकी जो स्किन है वो नॉर्मल होने लगेगी, ठीक होने लगेगी। और जब आपकी स्किन नॉर्मल और ठीक हो जाएगी उसके बाद में आप किसी भी स्किन वाइटनिंग क्रीम का इस्तेमाल अपने चेहरे के ऊपर करोगे ना, तो आपका जो चेहरा है ये हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा। लेकिन अभी सबसे ज़रूरी बात है कि ये सेवन डेज़ का ट्रीटमेंट, यानी कि अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा डल हो चुका है, बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, उसके अंदर ग्लो नहीं है, तो सबसे पहली चीज़ आपको करनी है कि सुबह उठते ही जा कर के आपको धूप में खड़ा रहना है। कौन से टाइम में खड़ा रहना है? सात से साढ़े सात के बीच में। उसके बाद में ज़रूरी बात है कि ख़राब चेहरे को ठीक करने के लिए आपको रात को सोने से पहले याद रखना है, इस क्रीम को इस्तेमाल करने के बाद में फेस वॉश नहीं लगाना है। रात को सोने से पहले एलोग्रेस नाम की क्रीम रात को लगानी है, सात दिन लगानी है। और सबसे ज़रूरी बात जो कि मैंने यहाँ पर लिखी है कि दिन में आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है ताकि आपके एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल अपने आप रिस्टोर हो सके। हमारी बॉडी सत्तर टक्के पानी से बनी होती है। अगर आप ज़्यादा पानी भी पीते हो तो आधे से ज़्यादा स्किन प्रॉब्लम्स वहीं पर छूमंतर हो जाएंगे। अभी गर्मी का मौसम चल रहा है, कई लोग अपने चेहरे का ध्यान तो नहीं ही रखते हैं, लेकिन पानी भी बहुत ज़्यादा कम पीते हैं, इसलिए बहुत जल्दी बीमारियां भी उन पर अटैक करती है और उनका चेहरा भी बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है। मेरी आपसे दिली दरख्वास्त है कि आप इन चीज़ों का अच्छे से अगर आप पालन करते हो तो ज़िंदगी में दोबारा आपको किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इन सात दिन के ट्रीटमेंट के बाद में मेरा यकीन मानो, आप अपने लिए एक सही क्रीम चूज़ करना और उसका इस्तेमाल करके देखना। अगर रिज़ल्ट नहीं मिला तो आप मुझसे इंस्टाग्राम पर आके कहना कि सर आपने झूठ कहा। तो आज की इस वीडियो में मैं उम्मीद करता हूँ कि कई लोगों को अपने प्रॉब्लम का हल मिल गया होगा। बाकी मुझे कर दीजिए माफ़, क्योंकि अगर इस वीडियो में कोई भी बात आपको गलत या बुरी लगी होंगी तो आपके भावनाओं को ठेस पहुँचाने का मेरा अंदेशा बिल्कुल भी नहीं था। उम्मीद है छोटा सा प्रयास पसंद आया होगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।